जय हिंद दोस्तों, इन दिनों जितना इजराइल ईरान पे गुस्सा है, उतना ही गुस्सा अब भारत का भी ईरान पे बढ़ता जा रहा है। वजह आपको पता है, भले ईरान इंडियंस को कुछ ना कर रहा हो, लेकिन वह उन्हें छोड़ भी नहीं रहा, जैसे कि पाकिस्तानियों को छोड़ दिया गया था। जबकि ईरानी सरकार दुनिया को ये बताती है कि पाकिस्तान उनके दुश्मन समान है, लेकिन ये आर्टिकल कुछ अलग ही सच्चाई बयां करता है। यही कारण है कि मुस्लिम कंट्रीज पे भारत जैसे देश को जरा संभल कर ही विश्वास रखना चाहिए, क्योंकि इन लोगों का कुछ कहा नहीं जा सकता। तो दोस्तों, आज की मेन खबर है ईरान द्वारा पकड़े गए इजरायली जहाज की, जिस पर अभी भी 16 भारतीय नागरिक फंसे पड़े हैं। हालांकि एक भारतीय नागरिक को ईरान ने छोड़ दिया, लेकिन 16 अभी भी ईरान के कैद में है। ईरान उन्हें दो वक्त की रोटी और अपना कामकाज तो करने दे रहा है, लेकिन घर जाने की इजाजत नहीं। बीते दिनों जब विदेश मंत्री जयशंकर साहब ने ईरानी विदेश मंत्री हुसैन अमीर अब्दुल्लाहिन से फोन पर बात की थी, तब उन्होंने ये कहा था कि जल्द सारी फॉर्मेलिटीज पूरी करके सारे भारतीयों को सही सलामत वापस लौटा दिए जाएंगे, लेकिन अब तक ऐसा नहीं हुआ, जिसे लेकर अब भारत का विदेश विभाग ईरान पर गर्म हो चुका है, क्योंकि पाकिस्तान के बंधकों को तो बिना जांच पड़ताल के ही छोड़ दिए गए, लेकिन भारतीयों की अभी भी पूछताछ ही की जा रही है। देखिए, लेटेस्ट मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक भारतीय विदेश विभाग ने अब तीखे लफ्जों में ईरान से दो टूक में कहा कि ईरान सारे भारतीय नागरिकों को जल्द रिहा करे, जितनी पूछताछ करनी थी कर ली। इससे ये साबित हो चुका है कि ये कोई मोसाद के एजेंट नहीं तो सीधे साधे भारतीय नागरिक है जो अपना रोजमर्रा का काम कर रहे थे और आपने उन्हें पकड़ लिया। भारत के मुताबिक आज इस घटना को एक हफ्ता होने को आया और अभी तक ईरान सिर्फ ये जांच रहा है कि ये भारतीय लोग हैं या फिर इजरायली, जो कि सच में आश्चर्य की बात है। हमने इस संबंध में ईरानी राजदूत से भी बात करी और उन्होंने भी हमें यही आश्वासन दिया था कि जल्द सभी भारतीय अपने घर होंगे, लेकिन ऐसा कुछ भी होता दिख नहीं रहा, जो कि हमारे सब्र को अब तोड़ रहा है। भारत सरकार की ओर से ईरान को इतना ही कहा गया है कि ईरान कब भारतीय नागरिकों को रिहा करेगा, इसकी कंफर्म डेट हमें मुहैया करे, वरना आगे की कार्यवाही हमें करनी पड़ेगी। अब देखा जाए तो दोस्तों, ईरान क्यों भारतीय नागरिकों की रिहाई नहीं कर रहा, यही समझ में नहीं आता, या फिर इजरायली जहाज के बहाने ईरान भारतीयों पे भी तंज कस रहा है। आप बताइए, क्या iran israel की तरह भरोसेमंद है? क्या संकट समय में इजराइल की तरह ईरान भी भारत के पक्ष में खड़ा होगा? क्या आपको लगता है कि भारत पाकिस्तान युद्ध में ईरान भारत का ही साथ देगा? इन सब सवालों पर आपके क्या विचार है, हर एक comment करके जरूर बताइए। और हाँ, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड सब्सक्राइब भी जरूर करें। जय हिंद।